तो अगर आप excel पर काम करते हो या फिर आप excel पर काम करना चाहते हो, मतलब आप जॉब चाहते हो ऐसी जहां पर आपको excel पर काम करने को मिले, लेकिन आपको नहीं पता है function keys का क्या यूज होता है excel के अंदर, तो भाई टेंशन मत लो, तुम्हारा भाई एकदम स्टेप बाय स्टेप एक एक पॉइंट यहाँ पर क्लियर करेगा, एक एक की को एकदम अच्छे से क्लियर करेगा कि excel के अंदर function keys कैसे यूज करनी होती हैं। तो भाई देखो, मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ excel 2019, मैं 2010 नहीं कर रहा हूँ, 11 12 नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि वो पुराने वर्जन हो चुके हैं। तो मैं यहाँ पर 2019 यूज कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आप कहीं पर भी जाओगे excel पर काम करोगे तो यहाँ पर आपको 2019 या फिर 365 या फिर 2021 जो excel के वर्जन है वो मिलेंगे एंट्री करने के लिए या फिर कोई भी काम करने के लिए, है ना। तो भाई देखो, अगर आप एक लैपटॉप यूजर हो तो आपका जो कीबोर्ड है वहां पर आपको एक फंक्शन की दिखेगी, मतलब एफ एन की दिखेगी। अगर आपको function keys का यूज करना है F one, F two, F three, F twelve तक, तो सबसे पहले आपको उसको प्रेस करना है एफ एन की को, फिर आपको F one, F two, F three keys का यूज करना है। ठीक है भाई, क्लियर है? तो देखो, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन आपको वीडियो कंप्लीट देखनी है, वीडियो स्किप नहीं करनी है कहीं पर भी, क्योंकि भाई काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव यूजफुल वीडियो है। तो भाई काफ़ी ज़्यादा मेहनत लग गई इस वीडियो को बनाने के लिए, बस आप एक लाइक कर दो मेरी इस मेहनत को और बस, और नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो भाई। और भाई एक बात और बताता हूं मैं आपको, हम यहाँ पर ई एस सी जो की है, मतलब एस्केप की है, उसका भी यूज़ करेंगे। आप देखिए F one, F two, F three के साइड में, लेफ्ट साइड में एक ई एस सी करके एक की है, तो उसको हम एस्केप की बोलते हैं, तो हम उसका भी यूज करेंगे। तो देखो, अगर मैं सिंपली यहाँ पर एफ वन प्रेस करता हूँ कीबोर्ड से, तो यहाँ पर हेल्प की विंडो ओपन हो जाती है, लेकिन मेरी नहीं हुई, क्योंकि ये बोल रहा है कि आपका जो कंप्यूटर है उसमें इंटरनेट कनेक्शन नहीं है अभी। अगर होगा तो यहाँ पर हेल्प की विंडो ओपन हो जाएगी, उसमें आप excel के बारे में जान सकते हो, excel के यहाँ पर जितने भी functions हैं उनके बारे में जान सकते हो, excel के जितने फॉर्मूलाज हैं उनके बारे में जान सकते हो, अगर आपका जो कंप्यूटर है उसमें नेट चल रहा होगा तो। ठीक है भाई, अगर आप मतलब 2010 में कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, उसमें तो ओपन हो जाएगा नॉर्मली। और मैं सिंपली करता क्या हूँ, इसको क्लोज करता हूँ। ठीक है, अभी मैं सिंपली कंट्रोल शिफ्ट एफ वन दबाऊंगा तो यहाँ पर हाइड और शो कर सकते हैं हम रिबन को। तो देखो मैंने कंट्रोल शिफ्ट और एफ वन दबाया तो देखो एकदम सभी यहाँ पर हाइड हो गया है, सभी टैब सभी चीज यहाँ पर हाइड हो गई है। बस यहाँ पर हमारी बिल्कुल सीट सीट बची है और काफी अच्छी लग रही है भाई। आप ऐसे यहाँ पर नॉर्मली कोई भी एंट्री कर सकते हो, है ना। तो यहाँ पर सभी कुछ शो हो गया है। अगर अभी मैं कंट्रोल के साथ F1 दबाऊंगा, तो मैंने कंट्रोल दबाया और यहाँ पर F1 प्रेस किया, तो देखो यहाँ पर जो हमारे टैब थे, होम टैब के जितने भी ऑप्शन थे, होम टैब का जो रिबन था वो यहाँ पर हाइड हो गया है। अगर आपको शो करना है तो फिर आप कंट्रोल F1 दबा सकते हो। ठीक है भाई, यहाँ पर हमारी जो F1 की है वो हो गई क्लियर। अभी चलते हैं F2 की तरफ। तो देखो भाई, F2 का क्या सीन है आप ये देखो, अगर मैं यहाँ पर आता हूँ और मैं यहाँ पर डबल क्लिक करता हूँ तो हमारे यहाँ पर कर्सर आता है, ठीक है। मैंने यहाँ पर क्लिक किया, डबल क्लिक किया तो देखो कर्सर आ रहा है। लेकिन अगर आप कीबोर्ड से F2 को प्रेस करोगे तो देखो ऑटोमेटिक यहाँ पर कर्सर आ गया, ठीक है। आपको माउस को छेड़ने की जरूरत नहीं है। अगर आप काम कर रहे हो कोई चीज़ कीबोर्ड से लिख रहे हो excel के अंदर, तो सिंपली आपको आना है और बस F2 press करनी है, ठीक है भाई। F2 press कर दो, यहाँ पर आप कोई भी एडिट कर सकते हो। फिर अभी देखो अगर मैं कंट्रोल के साथ F2 को प्रेस करूंगा तो यहाँ पर कंट्रोल के साथ F2 press किया मैंने तो देखो प्रिंट का ऑप्शन आ गया। आपको यहाँ पर दिख रहा है कि आपकी जो सीट है वो प्रिंट में कैसी दिखेगी। आप यहाँ से प्रिंट निकाल सकते हो, लेकिन उसके लिए एक प्रिंटर चाहिए भाई, है ना। तो सिंपली यहाँ पर एस्केप की को प्रेस करता हूँ, जो कि मैंने आपको बताया था, तो मैं यहाँ पर आ गया बैक, ठीक है। अभी देखो अगर मैं शिफ्ट के साथ F2 को प्रेस करूंगा तो मैं यहाँ पर कोई भी कमेंट ऐड कर सकता हूं। तो देखो मैंने सिंपली शिफ्ट को प्रेस किया और यहाँ पर F2 दबाया तो यहाँ पर एक कमेंट का डायलॉग, कमेंट का एक बॉक्स ओपन हो गया। आप यहाँ पर कोई भी कमेंट लिख सकते हो, ठीक है भाई। और मैं सिंपली बाहर क्लिक करता हूं तो देखो यहाँ पर जो हमारी कमेंट है वो लग चुकी है। अगर मैं इसके ऊपर अपने कर्सर को लेकर जाऊंगा तो यहाँ पर एक कमेंट शो होगी मुझे। अगर मेरे को इसमें एडिट करना है या फिर मेरे को डिलीट करना है तो देखो कैसे करना है। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको शिफ्ट के साथ F2 दबाना है। तो अभी आप कोई भी यहाँ पर एडिट कर सकते हो, लेकिन अगर आपको डिलीट करना है तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली डिलीट दबा देना है कीबोर्ड से। अभी देखते हैं F3 की का क्या काम होता है excel के अंदर। तो भाई F3 की काफी ज्यादा ऑप्शंस लेके आती है अपने साथ, मतलब आप काफी ज्यादा काम कर सकते हो F3 से। और आप अगर कोई भी काम कर रहे हो ना तो उसको आप एक स्मार्ट तरीके से कर सकते हो। तो भाई कुल मिला के पांच यूज बताऊंगा मैं आपको excel के अंदर जो F3 की है। तो देखो अगर मैं सिंपली F3 की प्रेस करता हूं कीबोर्ड से तो कुछ नहीं होगा, लेकिन आप यहां पर देखो मैंने यहां पर ये लिख रखा है इसलिए आ रहे हैं। तो मैं करता क्या हूं, मैं सिंपली एक काम करता हूं, कंट्रोल F3 की प्रेस करता हूं पहले तो, और फिर मैं कंट्रोल के साथ इनको यहां पर सभी को कर लेता हूं डिलीट। भाई आपको ये सब चीज नहीं दिखेंगी, आपको नहीं दिखेंगी, मैंने यहाँ पर बना रखा है इसलिए मुझे ये चीज दिख रही है। तो मैं सिंपली इनको डिलीट करता हूं पहले, और यहाँ पर इनको भी मैं कर लेता हूं डिलीट, ठीक है। तो मैंने कर लिया डिलीट। अभी मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा भाई ये एकदम एडवांस लेवल का है और इससे आप एकदम स्मार्ट तरीके से डेटा एंट्री या फिर कोई भी काम कर सकते हो। तो देखो अगर मैं अभी F3 की दबाता हूं कीबोर्ड से तो कुछ नहीं हो रहा है। मैं यहाँ पर प्रेस कर रहा हूं F3 की को, लेकिन कुछ हो नहीं रहा है भाई। अभी देखो करना क्या है आपको, अगर मैं सिंपली इस रेंज को करता हूं यहाँ पर सिलेक्ट, मैंने रेंज सेलेक्ट की और अभी मैं फॉर्मूलाज टैब के अंदर जाता हूं, यहाँ पर मैं डिफाइन नेम के अंदर क्लिक करता हूं और यहाँ पर मैं इसका कोई भी नाम दे देता हूं जो मैंने रेंज सेलेक्ट की है। तो मान के चलिए मैं यहाँ पर एस टी यू कर देता हूं इसका नाम और मैं सिंपली यहाँ पर ओके कर देता हूँ, ठीक है भाई, हो गया काम। अभी देखो होम टैब पर आता हूँ मैं और अभी मेरे को कोई फॉर्मूला लगाना है तो मेरे को मान चलिए यहाँ पर वी लुकअप फॉर्मूला लगाना है तो मैं इक्वल करूंगा और यहाँ पर वी लुकअप लिख दूंगा, टैब की प्रेस की कीबोर्ड से, तो ऑटोमेटिक यहाँ पर वी लुकअप लिख गया, ठीक है। अब ये पूछा है लुकअप वैल्यू, तो लुकअप वैल्यू हम इस सेल को दे देते हैं यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर कॉमा करते हैं। और अब भी ये पूछा है टेबल एरे। अब भी आती है भाई मेन चीज। अभी देखो जो हमने नाम दिया था इस सिलेक्शन का, उसका मैं यहाँ पर नाम लिखता हूँ। मान के चलिए मैं यहाँ पर किया एस टी यू, तो देखो ऑटोमेटिक यहाँ पर ये रेंज सेलेक्ट हो गई। और देखो एक चीज़ और दिखाता हूँ, मैंने इसको किया यहाँ पर क्लियर, और अगर मैं सिंपली मैनुअली इसको यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ तो देखो यहाँ पर तब भी एस टी यू नाम ही आ रहा है। तो अभी देखो मैंने सिंपली यहाँ पर कॉमा किया, उसके बाद में कॉलम इंडेक्स नंबर मेरे को टोटल चाहिए, तो टोटल के लिए मैं यहाँ पर चार करूँगा, क्योंकि जो हमारा टोटल वाला कॉलम है वो यहाँ पर चार नंबर पर पड़ता है, है ना। तो सिंपली मैं कॉमा करता हूँ अभी, और यहाँ पर जीरो करना ही करना होता है भाई, और आपको ब्रैकेट को क्लोज करना है और इंटर करना है। अभी यहाँ पर बोल रहा है एन ए, यानी कि जो आपने सेल दिया था रेफरेंस सेल, उसमें कुछ नहीं है। तो मैं सिंपली यहाँ पर क्या लिखता हूँ, मैं यहाँ पर राजू लिखता हूँ और मैं सिंपली इंटर प्रेस करता हूँ, है ना। तो देखो ऑटोमेटिक यहाँ पर वन फाइव फोर इसका टोटल था वो आ गया, ठीक है भाई, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी देखो नेक्स्ट आपको क्या करना है, तो अगर मैं कंट्रोल के साथ एफ थ्री की को प्रेस करूंगा, तो मैंने कंट्रोल के साथ एफ थ्री की प्रेस की, तो आप यहां पर कोई भी चेंज कर सकते हो, आप यहां पर नया बना सकते हो। आपने जो एस टी यू नाम दिया था इसमें आप यहाँ पर एडिट कर सकते हो या फिर आप इसको डिलीट भी कर सकते हो। तो मैं इसको सिंपली डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, और मैं इसको ओके कर देता हूँ। तो अब ये हो गया डिलीट। और देखो यहाँ पर हमारा जो फॉर्मूला लगा था वो भी गड़बड़ हो गया, क्योंकि हमने एस टी यू नाम दिया था और वो मतलब हमने डिलीट कर दिया है, है ना। अभी देखो आगे क्या सीन है। अगर मैं control plus shift plus F three click करूंगा कीबोर्ड से, प्रेस करूंगा सॉरी, तो मैंने कंट्रोल शिफ्ट और एफ थ्री प्रेस किया तो क्या हुआ, अभी देखो भाई ये है एक नंबर चीज, मतलब ये है उसी की तरह लेकिन ये एडवांस है। आप देखो अभी सिंपली यहाँ पर ओपन हो गई है window create names from selection की। तो मैं यहाँ पर करता क्या हूँ, उसके लिए मुझे सबसे पहले ये रेंज करनी पड़ेगी सिलेक्ट। उसके बाद में मुझे अभी करना क्या है, मुझे यहाँ पर प्रेस करना है कंट्रोल शिफ्ट एफ थ्री, और अभी देखो यहाँ पर टॉप रो हो चुकी है सिलेक्ट, मतलब टॉप रो ये ऊपर वाली, और यहाँ पर लेफ्ट कॉलम मतलब ये वाला कॉलम यहाँ पर सिलेक्ट हो गया है, ठीक है। आप बॉटम रो या फिर राइट रो कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं नहीं करता हूं, मैं सिंपली ओके करता हूं अभी। तो हुआ कुछ नहीं भाई, हुआ कुछ नहीं है, अभी देखो होगा। तो मैं सिंपली यहां पर आता हूं, यहां पर आने के बाद मैं एक फॉर्मूला लगाता हूं सम का। तो मैं एक काम करता हूं, यहां पर नीचे लगाता हूं फॉर्मूला सम का। तो मैंने यहां पर इक्वल किया और मैंने यहां पर सम लिखा और मैंने यहां पर ब्रैकेट को स्टार्ट किया, ठीक है।
अभी यहाँ पर देखो, अगर मैं सिंपली यहाँ पर ई एन जी लिख देता हूँ, मैंने ई एन जी लिखा तो देखो ऑटोमेटिक ऊपर वाली रेंज हो गई सिलेक्ट। अभी मेरे को सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है माउस से। तो अगर मैं सिंपली यहाँ पर ब्रैकेट को क्लोज करके इंटर करूंगा तो देखो यहाँ पर टोटल आ गया। ऐसे ही भाई यहाँ पर है, देखो मैंने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर मैं इक्वल लिखता हूँ और यहाँ पर सम लिखता हूँ। उसके बाद मैं ब्रैकेट को स्टार्ट करूंगा और अभी मैं किसका देख रहा हूं, मैं देख रहा हूं यहाँ पर रविंदर का, तो मैं सिंपली यहाँ पर रविंदर लिख देता हूं। देखो भाई जैसे मैंने यहाँ पर रविंदर लिखा, ये रेंज यहाँ पर ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो गई, ठीक है। ये इसका यहाँ पर टोटल करके दिखाएगा सभी का। तो यार आप ऐसे यूज कर सकते हो F3 की का एक एडवांस लेवल पे। और देखो भाई इतना ही नहीं है, अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और मैं सिंपली यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ पर आपको ये सभी मिल जाएंगे, आप यहाँ से कुछ भी कर सकते हो। तो मान चलिए मैंने यहाँ पर हिंदी किया तो देखो ये रेंज सेलेक्ट हो गई यहाँ पर ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक यहाँ पर रेंज सेलेक्ट हो गई। अगर मैं यहाँ पर कोई फॉर्मूला लगाऊंगा और फॉर्मूले में बस मुझे यहाँ पर जाना है और फिर मुझे यहाँ पर हिंदी कर देना है, तो ये रेंज यहाँ पर ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगी और फिर आपको ब्रैकेट बंद करके इंटर कर देना है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर, जैसे मैंने यहाँ पर किया था भाई, एकदम सेम ऐसे ही। तो अभी चलते हैं आगे। तो भाई जो फंक्शन की F3 है ना, इसका काफी ज्यादा यूज है excel के अंदर और भाई एक नंबर चीज है। अभी देखो भाई, अभी सिंपली मैं ऑल्ट के साथ F3 की प्रेस करूंगा तो यहाँ पर ओपन हो जाएगा selection name as name box. देखो आपको मैं दिखाता हूं। तो मैंने सिंपली ऑल्ट के साथ F3 की को प्रेस किया तो देखो हमने जो यहाँ पर सिलेक्ट किया था इस रेंज को, यहाँ पर ये दिया था, हमने टॉप रो दी थी और हमने यहाँ पर लेफ्ट कॉलम दिया था, तो सभी यहाँ पर ओपन हो चुके हैं। आप यहाँ से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप कोई फॉर्मूला लगा रहे हो तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको ऑल्ट के साथ F3 की प्रेस करनी है और फिर आप यहाँ से चूज कर सकते हो और फिर आप ब्रैकेट बंद करके ओके कर सकते हो, जैसे हमने यहाँ पर किया था भाई, ठीक है। तो सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये यहाँ पर विंडो ओपन हो रही है और सिंपली आप यहाँ पर जाके भी चूज कर सकते हो और सिंपली आप फॉर्मूले के अंदर भी नाम लिख सकते हो। आ गया समझ? तो अभी देखो भाई, अगर मैं यहाँ पर ऑल्ट शिफ्ट F3 की प्रेस करूंगा कीबोर्ड से, तो सिंपली मैं करता क्या हूं, मैं सिंपली यहां पर करता हूं क्लिक और मैं अभी यहां पर ऑल्ट करता हूं, शिफ्ट करता हूं और F3 की प्रेस करूंगा तो अब ये विंडो ओपन हो गई। तो आप यहां से कैटेगरी कर सकते हो सेलेक्ट, मैं यहां पर क्लिक करूंगा और मैं यहां पर कोई भी ले सकता हूं। तो मान के चलिए मैंने यहां पर डेट एंड टाइम ले लिया, उसके बाद में यहां पर मैंने डेट ले ली और मैंने ओके कर दिया, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको सिंपली टाइप करना है जो भी आप चाहते हो, तो मैं यहाँ पर 2022 कर देता हूँ। उसके बाद में नीचे आना है, नीचे यहाँ पर मंथ पूछ रहा है तो मैं सिंपली यहाँ पर मंथ भी टाइप कर देता हूँ। अभी आता हूँ मैं नीचे और यहाँ पर ये डे पूछ रहा है तो मैं यहाँ पर 26 कर देता हूँ, ठीक है। अभी मैं सिंपली ओके करूंगा तो देखो इसने यहाँ पर डेट के फॉर्मेट में ये चीज मुझे दिखा दी। तो आप सिंपली ऐसे यूज कर सकते हो फंक्शन की का एकदम शॉर्ट से एकदम फास्ट तरीके से, ठीक है।
कंट्रोल नहीं आल्ट शिफ्ट और F3 प्रेस करनी है आपको, ठीक है भाई। यहाँ पर हमारी F3 की है फंक्शन की, वो एकदम कंप्लीट हो चुकी है। अभी चलते हैं आगे F4 की तरफ, और भाई F4 भी काफी ज्यादा यूजफुल है। F4 का मैं आपको सात यूज बताऊंगा excel के अंदर, सात यूज थोड़े नहीं है भाई, काफी ज्यादा है। अभी देखो मैं करता क्या हूं, सिंपली मैं इनको कर देता हूं यहाँ पर डिलीट, और मैं यहाँ पर जाके मैं क्लियर पर जाके क्लियर ऑल कर देता हूं, ठीक है। अगर मैं सिंपली F4 की प्रेस करता हूं कीबोर्ड से तो होगा क्या, ये यहाँ पर रिपीट करेगा आपने जो भी काम किया है excel में लास्ट जो आपका एक्शन था उसको। तो देखिए कैसे वर्क करता है ये। अगर मैं सिंपली यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर मैंने इसका फॉन्ट कलर रेड कर दिया, ठीक है, और अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, मेरे को इसका फॉन्ट कलर भी रेड करना है, तो आप सिंपली कीबोर्ड से F4 की को प्रेस कर दीजिए, यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा रेड। मैंने यहाँ पर क्लिक किया, F4 कर दूंगा तो देखो रेड आ गया। अगर मैं यहाँ पर आता हूँ और मैं इसको बोल्ड करता हूँ, ठीक है, अभी मैं लास्ट एक्शन क्या किया है, बोल्ड किया है, तो अगर मैं यहाँ पर जाके F4 की प्रेस करूंगा तो ये इसको भी बोल्ड कर देगा, ठीक है भाई, आगे समझ। अभी देखो सिंपली मैंने ये रेंज की सिलेक्ट और मैं यहाँ पर गया और यहाँ पर जाने के बाद मैंने बॉर्डर लगा दिया, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर करूंगा ऐसे सिलेक्ट और मैंने F4 की प्रेस कर दी तो देखो यहाँ पर बॉर्डर लग गया। मतलब जो भी आप काम करोगे excel में लास्ट, जो आपने लास्ट एक्शन जो किया था excel के अंदर, अगर आप फिर F4 की प्रेस करोगे तो ये उसको रिपीट कर देगी जो हमारी F4 की है। एक यूज हो गया ये। अभी देखो आगे, अगर मैं कंट्रोल के साथ F4 की प्रेस करूंगा तो यहाँ पर एक क्लोज कर देगा विंडो को। देखो मैंने कंट्रोल के साथ F4 की प्रेस की तो क्या हुआ, अब ये क्लोज कर देगा, लेकिन ये पूछ रहा है कि आप सेव करना चाहते हो कि नहीं करना चाहते। अगर मैं इसको सेव कर दूंगा तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगी जो हमारी विंडो है excel की। तो मैं सेव तो इसको कर लेता हूँ, लेकिन मैं एग्जिट नहीं करता, तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। कंट्रोल F4 दबाओगे तो आपकी जो excel की विंडो ओपन हो रखी है ये आपका बंद हो जाएगा, यहाँ पर excel है, ठीक है। अभी देखो इसका तीसरा यूज क्या है excel की का, और भाई ये काफी मस्त है। अभी देखो कंट्रोल शिफ्ट F4 अगर मैं प्रेस करता हूं, देखिए मैं यहां पर आ गया। उससे पहले मुझे एक काम करना है, मैं इनको कर देता हूं यहां पर क्लियर। अब ये कमाल देखो, मैं सिंपली यहां पर क्लिक करता हूं और मैं इसको डिलीट करता हूं, यहां पर करता हूं डिलीट करता हूं, यहां पर डिलीट और यहां पर डिलीट, इसको कर लेता हूं यहां पर डिलीट और इसको भी कर लेते हैं यहां पर डिलीट, ठीक है भाई। अभी देखो अगर अभी मैं कंट्रोल शिफ्ट F4 की प्रेस करूंगा, तो मैंने कंट्रोल शिफ्ट F4 की प्रेस की तो यहां पर आ गया, यहां पर आ गया, ठीक है, यहां पर आ जा रहा है, ऊपर जा रहा है धीरे धीरे, और अब ये यहां पर आ गया। अभी मैं क्लिक करूंगा कीबोर्ड से, प्रेस करूंगा सॉरी कंट्रोल शिफ्ट F4 की, तो देखो ये यहां पर आ गया।
मतलब ये करता क्या है मेरे भाई, जो जो सेल खाली होती है excel सीट के अंदर ये उस पर जाता है, उस पर मूव करता है उस सेल्स पर। तो देखो कंट्रोल शिफ्ट एफ फोर की प्रेस कर रहा हूं मैं और देखो ये धीरे धीरे ऊपर जा रहा है, धीरे धीरे ऊपर जा रहा है, लेकिन ये इसी सीट पर है। तो अभी देखो ये खाली सेल पर आ गया, मतलब जो सेल खाली नहीं है उसको ये स्किप करता है और जो खाली है उस पर ये जाता है डायरेक्ट। समझ में आ गया? तो ये तो हो गया एक यूज कंट्रोल शिफ्ट एफ फोर का, मतलब एक नहीं है ये तीसरा यूज है। लेकिन भाई अभी देखो, अभी मैं आपको एक चीज दिखाता हूं। मैं सिंपली करता क्या हूं, मैं यहां पर कंट्रोल के साथ एफ करता हूं, मतलब कंट्रोल फाइंड करता हूं। तो मैंने कंट्रोल एफ दबाया तो यहां पर फाइंड की विंडो ओपन हो गई, फाइंड एंड रिप्लेस। और देखो मैं यहां पर नहीं करता हूं, मैं सिंपली आगे आता हूं, ठीक है, और मैं यहां पर करता हूं कंट्रोल प्लस फाइंड, मतलब कंट्रोल प्लस एफ, और मैं यहां पर नाम लिखता हूं, मान के चलिए राम, राम लिखा और मैं सिंपली यहां पर फाइंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूं। तो देखो यहां पर इसने राम सर्च कर लिया। लेकिन भाई अभी देखो मैं इसको यहां पर क्लोज करता हूं और मैं सिंपली यहां पर अभी करता हूं क्लिक। यहां पर क्लिक करने के बाद अभी मैं कंट्रोल शिफ्ट एफ फोर की प्रेस करूंगा तो देखो राम जहां पर है ये वहां पर आ गया। ठीक है भाई, देखो ये नीचे से देखेगा, कंट्रोल शिफ्ट एफ फोर आप प्रेस करोगे तो ये नीचे से उसी चीज को देख रहा है। अभी जब तो ये खाली सेल्स को देख रहा था, खाली सेल्स पर जा रहा था, लेकिन अभी हमने फाइंड किया तो अभी आप कंट्रोल शिफ्ट एफ फोर की प्रेस कर रहे हो तो देखो ये धीरे धीरे राम को हमको दिखा रहा है नीचे से। आ गया समझ? अभी देखो भाई, अगर मैं सिंपली यहां पर शिफ्ट के साथ, मतलब ऑल्ट के साथ, सॉरी शिफ्ट के साथ एफ फोर की प्रेस करता हूं तो मैं यहां पर आ गया और मैंने यहां पर शिफ्ट दबाया, सॉरी ऑल्ट दबाया, ऑल्ट के साथ मैंने एफ फोर की प्रेस की तो देखो फिर से वही काम कर रहा है। ठीक है, अगर मैं शिफ्ट के साथ एफ फोर दबाता हूं अभी और मैंने शिफ्ट एफ फोर की प्रेस की तो देखो आगे जा रहा है। ठीक है, ऑल्ट के साथ करूंगा तो ऐसे जाएगा। ठीक है भाई, तो आगे समझ। अभी देखो एक और चीज, अगर मैं सिंपली अभी भाई ये जो यूज है ना ये काफी ज्यादा खतरनाक है और काफी ज्यादा यूज में आने वाला है। तो देखो करना क्या है, सिंपली मैं यहां पर लिखता हूं पांच, मैंने यहां पर पांच लिखा, जो ये यूज है भाई एक नंबर है, पांच लिख दिया। मैं चाहता हूं यहां पर एक काम करता हूं, मैं यहां पर एंट्री कर देता हूं, मैंने यहां पर ये एंट्री कर दी और मैं सिंपली यहां पर, ठीक है अभी ठीक है, मैंने यहां पर पांच लिखा और मैं चाहता हूं जो ये पांच मैंने लिखा है ये इसमें ऐड होता रहे, ठीक है, इसमें ये ऐड हो जाए पांच। तो मैं इसके लिए करूंगा क्या, मैं यहाँ पर इक्वल लिखाऊंगा, लगाऊंगा। इक्वल लगाने के बाद मैंने इस सेल को दे दिया और मैंने यहाँ पर प्लस कर दिया इस सेल को, ठीक है भाई, और सिंपल मैं यहाँ पर इंटर कर देता हूँ। इंटर कर दिया, पांच ऐड हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। अभी मैं इसको पकड़ के ऐसे नीचे कर देता हूँ ड्रैग, मैंने यहाँ तक कर दिया है, ठीक है भाई, हो गया काम। अभी देखो अब भी यहाँ पर 105 है तो यहाँ पर 105 है, बस केवल यहाँ पर ऐड हुआ है और बाकी सब में सेम है। अगर मैं यहाँ पर डबल क्लिक करूंगा माउस से तो देखो यहाँ पर ये यहाँ पर आ गया है, यहाँ पर पांच था लेकिन ये यहाँ पर आ गया है। तो अभी देखो करना क्या है, अभी आपको समझ में नहीं आया होगा लेकिन अभी देखो मैं सिंपली इंटर करूंगा और मैं इनको कर देता हूं यहाँ पर डिलीट।
डिलीट करने के बाद में मैं सिंपली इस पर डबल क्लिक करूंगा और यहाँ पर जो ये सेल है इसका नाम है आई फोर, ठीक है। मैं यहाँ पर आकर अभी f4 की को प्रेस कर दूंगा तो यहाँ पर हुआ क्या है भाई, यहाँ पर इसने इस सेल को कर दिया लॉक, ये यहाँ पर ही रहेगा, इससे आगे नहीं जाएगा। देखो डॉलर और डॉलर साइन यहाँ पर लग गया है, तो सिंपली इसने इसको लॉक कर दिया है। तो अगर अभी मैं यहाँ पर इंटर करूंगा और अभी मैं इसको पकड़ के नीचे लेके आऊंगा तो देखो अभी यहाँ पर सब में ऐड हो गया है पाँच पाँच, और मैं अगर यहाँ पर डबल क्लिक करता हूँ तो देखो अभी वो वही है। आ गया समझ। ये काफी ज्यादा यूज में आने वाला है। मैंने जो प्रीवियस वीडियोस अपलोड किए हैं उसमें भी मैंने इसका यूज बताया है। मतलब लॉक का सीन काफी ज्यादा भाई, काफी ज्यादा सीन है excel के अंदर। अगर लॉक सेल करते हो तो आप, मतलब लॉक सेल क्या करना ही होता है भाई। अभी देखते हैं f5 की का क्या काम होता है excel के अंदर। तो मैं सिंपली यहाँ पर f5 की जैसे ही प्रेस करूंगा तो यहाँ पर गो टू वाली विंडो ओपन हो जाएगी। तो वही चीज़ है जैसे मैंने आपको बताया था, वो विंडो ओपन हो गई थी जो हमें यहाँ पर, अ, रेंज दी थी। सिंपल है भाई, अगर मैं हिंदी करके इसको ओके कर दूंगा तो देखो हिंदी वाली रेंज यहाँ पर सिलेक्ट हो गई। सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं यहाँ पर f5 की प्रेस करता हूँ, अभी देखो आ गया ये ऑप्शन। और यहाँ पर एक ऑप्शन है स्पेशल का, अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर काफी ज्यादा ऑप्शंस निकल के आ जाते हैं जो कि मैंने ऑलरेडी explain किए हुए हैं पिछली वाली वीडियो में, जिसमें मैंने आपको होम टैब को पूरे को बताया था। होम टैब में क्या-क्या ये ऑप्शंस हैं, क्या-क्या यहाँ पर ब्लॉक हैं, सभी को क्लियर कर दिया और उसमें ये चीज भी है। तो इसमें मैंने आपको बता दिया क्या सीन है। अभी मैं इसको करता हूँ क्लोज सिंपली। तो अभी देखो भाई, अगर मैं यहाँ पर कंट्रोल के साथ F5 की प्रेस करूंगा तो यहाँ पर ये एक और मतलब इस विंडो को छोटा कर देगा। तो देखो कंट्रोल के साथ F5 की प्रेस की मैंने, तो देखो ये विंडो यहाँ पर छोटी हो गई। ठीक है भाई, आ गया समझ। मैं इसको कर देता हूँ यहाँ पर मैक्सिमाइज। अभी देखो अगर मैं शिफ्ट के साथ F5 को प्रेस करूंगा तो यहाँ पर फाइंड एंड रिप्लेस का वो ओपन हो जाएगा। तो देखिए मैंने शिफ्ट किया और शिफ्ट करने के बाद में मैंने यहाँ पर F5 की प्रेस की तो यहाँ पर फाइंड एंड रिप्लेस आ गया। वो ये सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ से कंट्रोल प्लस F भी कर सकते हो तो वही चीज ओपन हो जाएगी। अभी चलते हैं आगे, अभी देखते हैं f6 का क्या काम है excel के अंदर। तो भाई f6 का बस एक ही काम है, वो आप देखो। अगर मैं सिंपली यहाँ पर क्लिक करता हूँ कीबोर्ड से f6 की, तो मैंने क्लिक किया, मतलब प्रेस किया सॉरी, और देखो यहाँ पर क्या हो रहा है। यहाँ पर आपको कुछ दिख नहीं रहा होगा लेकिन अभी दिखेगा, दिख गया ना। इसका मतलब ये है भाई आप f6 की का यूज कर सकते हो excel के अंदर मूव करने के लिए। सिंपली हम यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर आप कोई भी प्रेस करोगे और पी एम ए कुछ भी यहाँ पर प्रेस करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा डायरेक्ट।
उसके बाद में यहाँ पर ये नीचे आता है सीट के अंदर, उसके बाद में फिर ये यहाँ पर आता है सीट्स के जो हमारी सीट्स होती है यहाँ पर। उसके बाद में फिर यहाँ पर आके ये यहाँ पर आता है, अगर आप F6 की प्रेस करते चले जाते हो तो। तो देखो अब ये ऊपर है, अगर मैंने F6 की प्रेस की कीबोर्ड से तो अब ये सीट के अंदर आ गया है, आपको नहीं पता लेकिन आ गया है। लेकिन मैं फिर से F6 की प्रेस करूंगा तो देखो अभी नीचे आ गया है, आ गया नीचे। अगर मैं कीबोर्ड से यहाँ पर एरो की का यूज करूंगा तो देखो है ना भाई, आ गया समझ। अभी मैं एक और यहाँ पर F6 करता हूँ तो देखो अभी मैं यहाँ पर आ गया। अगर मैं एक और यहाँ पर F6 करूंगा तो देखो अभी मैं ऊपर पहुंच गया, ठीक है। मैंने एक बार किया और एक बार किया और एक बार किया तो मैं अभी यहाँ पर हूँ। अभी मैं राइट एरो प्रेस करूंगा कीबोर्ड से तो देखो मैं यहाँ पर आ गया, ठीक है। जहाँ पर साइज को घटाते हैं यहाँ पर बढ़ाते हैं, तो आप यहाँ पर सिंपली इसका साइज घटा बढ़ा सकते हो। आपको एंटर करना है तो आप यहाँ पर घटा बढ़ा सकते हो। अभी मैं फिर से F6 की प्रेस करूंगा तो देखो अभी मैं ऊपर चला गया। अगर मेरे को यहाँ पर कोई चीज़ सेलेक्ट करनी है तो आपको राइट एरो का यूज़ करना है, लेफ्ट एरो का यूज़ करना है, ठीक है भाई। सिंपल है, आप यहाँ पर डाउन कर सकते हो। तो ऐसे आप यूज़ कर सकते हो भाई excel में F6 जो हमारी की है। अभी चलते हैं आगे, अभी देखते हैं F7 की का क्या यूज है excel के अंदर। तो भाई F7 का ज़्यादा कुछ यूज है नहीं, बस केवल दो यूज है, आप उसको देखिए। F7 की अगर मैं सिंपली प्रेस करूंगा कीबोर्ड से और यहाँ पर एक विंडो ओपन हो जाएगी जो कि है आपकी स्पेलिंग चेक की। तो देखो ये स्पेलिंग यहाँ पर गलत लिखी हुई है, तो इसने इसको किया, मतलब ये इस पर गया, सिलेक्ट किया इसने, ये बोल रहा है कि आप क्या लिखना चाहते हो, माइक्रो एफ टी लिखना चाहते हो, आप क्या लिखना चाहते हो, माइक्रो लिखना चाहते हो, एम आई क्रॉफ्ट लिखना चाहते हो। तो यहाँ पर जो स्पेलिंग गलत रहेंगी आप उनको यहाँ पर इग्नोर कर सकते हो, मतलब कि इसको इग्नोर करो, छोड़ो इसको, रहने दो जैसी है। या फिर आप इग्नोर ऑल कर सकते हो, मतलब जो भी यहाँ पर लिखा है अगर सबको आप इग्नोर करना चाहते हो तो उसको सबको छोड़ दो। अगर आप इसको ऐड टू डिक्शनरी करते हो तो इसका मतलब क्या होगा भाई, आप अगर excel सीट के अंदर कुछ भी लिखोगे ये वाला वर्ड तो वो उसको नहीं शो करेगा, वो यहाँ पर डिक्शनरी में ऐड हो जाएगा, समझ रहे हो। फिर उसके बाद में आता है चेंज का। अगर आप चेंज पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप इसे चेंज कर सकते हो, यहाँ पर जो लिखा हुआ है वो, ठीक है भाई, किसी में भी कर सकते हो। अगर मैं इसको माइक्रो पर क्लिक करूंगा और चेंज कर दूंगा तो ये चीज़ यहाँ पर माइक्रो में चेंज हो जाएगी। अगर मैं चेंज ऑल कर दूंगा, मतलब ये चीज़ अगर कहीं भी सीट के अंदर लिखी हुई है और मैं चेंज ऑल पर क्लिक कर दूंगा तो सभी को यहाँ पर माइक्रो में चेंज कर देगा, ठीक है भाई, समझ में आ गया। बस इतना ही है। अभी मैं इसको चेंज कर देता हूँ और सिंपली मैं ओके कर दूंगा। देखो माइक्रो में चेंज हो गया, ठीक है भाई, हो गया। और अभी मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, आ गया समझिए तो, ठीक है भाई। अभी देखो अगर मैं अभी शिफ्ट के साथ F7 की प्रेस करूंगा तो देखो क्या होगा। तो मैंने शिफ्ट प्रेस किया और यहाँ पर F7 की प्रेस की तो यहाँ पर एक डायलॉग ओपन हो गया भाई, एक यहाँ पर विंडो ओपन हो गई है। अभी इसका क्या सीन है आप ये देखो। अगर मैं सिंपली यहाँ पर कंप्यूटर लिखता हूँ और मैंने सिंपली यहाँ पर सर्च पर क्लिक कर दिया तो देखो यहाँ पर processor, CPU, mainframe, super computer, workstation, PC, laptop, notebook सब कुछ आ चुका है, ठीक है। अगर मेरे को यहाँ पर क्या करना है, मेरे को यहाँ पर प्रोसेसर लिखना है, तो सिंपली मैं यहाँ पर आता हूँ, इस पर क्लिक करूंगा और मैं इंसर्ट कर दूंगा, तो देखो यहाँ पर प्रोसेसर लिख गया, ठीक है भाई, सिंपल है। अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर मेरे को सुपर कंप्यूटर लिखना है, तो मैं सिंपली यहाँ पर क्लिक करूंगा और मैं इंसर्ट कर दूंगा, तो देखो सुपर कंप्यूटर लिख गया। तो इसका कुछ यूज़ है नहीं भाई वैसे, पर मैंने आपको बता दिया है ना, क्योंकि यार यूज़ में तो आता है ना ये शिफ्ट के साथ और एफ अगर हम प्रेस करते हैं एफ सेवन की। अभी चलते हैं आगे, अभी देखते हैं एफ एट और एफ नाइन। तो देखो भाई एफ एट का क्या सीन है, ये काफ़ी खतरनाक है भाई, इसका तो एकदम मज़ेदार चीज़ है। देखो अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर क्लिक करने के बाद मैं सिंपली एफ एट की प्रेस करूँगा कीबोर्ड से, तो मैंने एफ एट की प्रेस कर दी, तो देखो यहाँ पर आ गया एक्सटेंड सिलेक्शन लिखा, समझ रहे हो। अगर मैं यहाँ पर एफ एट की प्रेस करूँगा तो देखो चला गया, एफ एट की प्रेस की तो यहाँ पर आ गया एक्सटेंड सिलेक्शन। अभी आप एक्सटेंड कीजिए सिलेक्शन को, तो अगर मैं माउस से सिंपली यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो देखो सभी सिलेक्ट हो गया, जितने भी सेल थे वो सभी यहाँ पर सिलेक्ट हो गए। अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो देखो ये सिलेक्ट हो गया, यहाँ पर क्लिक करूंगा तो ये सिलेक्ट हो गया, ठीक है भाई। अगर आप कहीं पर भी क्लिक करोगे तो वहां पर ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है भाई। ज़्यादा ज्ञान देने की जरूरत नहीं है, आ गया होगा समझ। अभी मैं सिंपली करता क्या हूँ, यहाँ पर मैं सिंपली एफ एट की प्रेस करूंगा और अभी मैं कहीं पर क्लिक करूँ तो मैं कर पा रहा हूँ किसी भी सेल पर। अभी देखो दूसरा यूज, अगर मैं शिफ्ट के साथ एफ एट की प्रेस करता हूं तो देखो क्या होगा। मैंने सिंपली यहाँ पर शिफ्ट दबाया और मैंने एफ एट की प्रेस की, तो अभी देखो यहाँ पर आ गया ऐड और रिमूव सिलेक्शन। ऐड कर दो या फिर रिमूव कर सकते हो आप किसी को भी। तो अभी मैं करता क्या हूँ, अभी मैं सिंपली यहाँ पर क्लिक करता हूँ, ठीक है, यहाँ पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर क्लिक, यहाँ पर क्लिक, यहाँ पर क्लिक। इसका मतलब समझ में आ गया होगा भाई। इसका ये है कि आप अभी सिंगल क्लिक कीजिए कहीं पर भी, बस आपको क्लिक करना है, आपको कंट्रोल दबा के नहीं रखना है। आ गया समझ। अभी मैं इनको सिंपली यहाँ पर डिलीट की से डिलीट कर सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ, है ना। तो अभी मैं करता क्या हूँ, अभी मैं सिंपली यहाँ पर शिफ्ट के साथ एफ एट की प्रेस कर दूंगा तो यहाँ पर ये बंद हो जाएगा। देखो यहाँ से गायब हो गया, ठीक है, ऐड और रिमूव सिलेक्शन था जो। और अभी मैं चाहता हूँ उसको डिलीट कर दूँ, हो गया डिलीट, कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई सही है काम। अभी चलते हैं आगे, अभी देखते हैं एफ नाइन की का क्या यूज है excel के अंदर। तो भाई ये काफी सही चीज है, ये तो एक नंबर चीज है। इसका मतलब देखो भाई, अगर मैं कंट्रोल के साथ एफ नाइन की प्रेस करूंगा तो देखो कंट्रोल और एफ नाइन की प्रेस की तो क्या हो गया, यहाँ पर ये मिनिमाइज हो गई भाई विंडो। अभी देखो एक और यूज एफ नाइन की का, अगर मैं सिंपली एफ नाइन की प्रेस करूंगा तो क्या होगा, मैंने सिंपली एफ नाइन की प्रेस की कीबोर्ड से तो कुछ नहीं होगा, लेकिन होगा भाई, उसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा। देखो अगर मैं करता क्या हूं, मैं सिंपली यहाँ पर कोई चेंज करता हूँ, मान के चलिए मैंने यहाँ पर टू फाइव कर दिया, मतलब टू फाइव एट कर दिया, ठीक है, इंटर कर दिया, तो देखो यहाँ पर ऑटोमेटिक चेंज हो गया, ठीक है। मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ, आपको अच्छे से दिखेगा, जूम कर लिया, ठीक है। अगर मैं अभी यहाँ पर कोई चेंज करता हूँ, मान के चलिए मैंने यहाँ पर फाइव एट कर दिया और मैंने इंटर प्रेस किया, तो देखो यहाँ पर फोर वन सिक्स हो गया ऑटोमेटिक, ठीक है। लेकिन भाई अभी देखो, अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ फॉर्मूले के अंदर, यहाँ पर जाने के बाद मैं कैलकुलेशन ऑप्शन पर जाकर इसको मैनुअल कर देता हूँ, और अगर अभी मैं इसके अंदर कोई चेंज करता हूँ, मान के चलिए मैंने यहाँ पर ये कर दिया और मैंने इंटर प्रेस किया, तो देखो सेम है वो तो अमाउंट है जो हमारा, उसमें कोई चेंज नहीं हुआ। लेकिन अगर अभी आप F9 की प्रेस करोगे, तो मैंने F9 की प्रेस की तो देखो ऑटोमेटिक चेंज हो गया। मतलब कि जब मैं F9 की प्रेस कर रहा हूँ तो ये चेंज हो रहा है। तो अगर आप कोई प्रॉब्लम हो रही है कि आप कोई फॉर्मूला लगा रहे हो या फिर ऐड कर रहे हो या फिर कुछ भी कर रहे हो और वो यहाँ पर अपडेट नहीं हो रहा है ऑटोमेटिक, तो आप कैलकुलेशन ऑप्शन पर जाकर यहाँ पर कर सकते हो, इसको ऑटोमेटिक या मैनुअल होगा, ठीक है भाई, आ गया समझ। और अभी आप F9 की प्रेस करोगे तो यहाँ पर जितनी भी सीट है ये ये यहाँ पर सभी को रिफ्रेश करेगा। लेकिन आप चाहते हो बस ये ही सीट रिफ्रेश हो, तो आपको शिफ्ट के साथ F9 की प्रेस करनी है, शिफ्ट और F9, तो बस इसी सीट का डेटा यहाँ पर रिफ्रेश होगा, अपडेट होगा, ठीक है भाई, आगे समझ। अभी चलते हैं आगे, इसको मैं सिंपली करता हूँ, इसको ऑटोमेटिक कर देता हूँ, है ना भाई, इसको ही रखते हैं ज़्यादातर। अभी देखते हैं F10 की का क्या यूज़ है। और भाई एक बात बोलना चाहूँगा, F10 पर जाने से पहले वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो भाई, काफ़ी मेहनत लगती है ऐसी वीडियोस बनाने के लिए। तो अभी देखो, अगर मैं सिंपली F10 की प्रेस करूंगा कीबोर्ड से, तो मैंने F10 की प्रेस की तो देखो यहाँ पर आप किसी भी टैब पर जा सकते हो। मैंने यहाँ पर क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर आर लिखता हूँ, तो आर मैंने जैसे लिखता हूँ मैं ऊपर चला गया। अगर मैं सिंपली यहाँ पर करता क्या हूँ, मैं यहाँ पर कुछ भी लिख सकता हूँ, आपकी मर्जी है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना भाई, है ना भाई। और मैं ऊपर आ गया, ऊपर जाके मैं यहाँ पर कोई भी सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो यही है यार, आप सिंपली यहाँ पर जाके मतलब जा सकते हो शॉर्टकट तरीके से, है ना। वैसे ये F6 नहीं है भाई, ये F6 तो क्या काम होता है F6 का, तो F6 तो यहाँ पर आता है, फिर आप F6 दबाओगे तो नीचे आता है यहाँ पर सीट पर, फिर आप F6 दबाओगे तो यहाँ पर आता है, फिर वो यहाँ पर आता है। लेकिन ये F6 नहीं है, ये F10 है भाई, समझ रहे हो, ये बस ऊपर ही ऊपर रहता है। मैंने F10 की प्रेस की तो देखो क्या होता है, इसका यहाँ पर नाम आ गया, समझ रहे हो। आप यहाँ से जा सकते हो कीबोर्ड से कोई भी की दबाकर, अगर आपको माउस का यूज नहीं करना है तो। अभी देखते हैं आगे F10 का क्या यूज है। अगर मैं कंट्रोल के साथ यहाँ पर F10 की प्रेस करूंगा तो ये करेगा क्या, ये यहाँ पर विंडो का जो साइज है उसको छोटा कर देगा। देखो कंट्रोल के साथ F10 की प्रेस की तो देखो छोटा हो गया। और अगर आपको ये मैक्सिमाइज करना है तो बस आपको सिंपली कंट्रोल के साथ फिर से F10 press करना है तो अब ये बड़ा हो जाएगा। ठीक है भाई, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं यहाँ पर आता हूँ, यहाँ पर मैं राइट क्लिक करता हूँ माउस से तो देखो ये ऑप्शन आ रहे हैं खुल के। लेकिन अगर आप कीबोर्ड से भी ऑल्ट शिफ्ट और F10 करोगे तो भी आप इसको ओपन कर सकते हो। वैसे यार ऑल्ट शिफ्ट F10 कौन दबाएगा, है ना, सिंपली माउस से दबा देंगे, बस बात खत्म। तो ऐसे ये यूज हो गए F10 की के तीन। अभी चलते हैं आगे F11 की की तरफ। तो भाई F11 की का क्या यूज है, बस तीन यूज है, आराम से जानिए क्या यूज है। तो देखो अगर मैं सिंपली यहाँ पर आता हूँ F11 F12 सीट पर, अगर मैंने इसको किया हुआ यहाँ पर सिलेक्ट, ठीक है, मैंने इसको सिलेक्ट किया और मैं अभी कीबोर्ड से सिंपली F11 की दबाऊंगा तो यहाँ पर ये चार्ट के रूप में आ जाएगा भाई। देखो यहाँ पर चार्ट आ गया है और इसने इसको चार्ट के रूप में दिखा दिया जो हमने यहाँ पर सिलेक्शन किया था। ठीक है, इसको मैं यहाँ पर कर देता हूँ डिलीट। आ गया समझ भाई, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। अभी देखो ये तो एक यूज हो गया। अगर आप कोई, अगर आप किसी भी डेटा को सिलेक्ट करते हो, किसी भी सिलेक्शन को चार्ट के रूप में करना चाहते हो तो आपको सिलेक्ट करके और सिंपली F11 कर देना है तो वो चार्ट के रूप में हो जाएगा। अभी देखो दूसरा यूज, अगर मैं कंट्रोल के साथ F11 की करूंगा तो देखो मैक्रो की सीट यहाँ पर ओपन हो गई। आगे समझ, अभी मैं चलता हूं यहाँ पर। अभी देखो भाई तीसरा यूज क्या है F11 की का। अगर मैं सिंपली यहाँ पर शिफ्ट के साथ F11 की प्रेस करूंगा तो ये यहाँ पर एक और नई सीट ऐड कर देगा। समझ रहे हो नहीं समझ रहे, है ना भाई। देखो यहाँ पर ये रही शिफ्ट 5। अगर मैं एक और करता हूँ यहाँ पर तो शिफ्ट 11 करना है मुझे, शिफ्ट 11 कर दे, देखो शिफ्ट सिक्स, हमारा सीट 6 हो गई इंटर, है ना भाई, सॉरी। अभी देखो F12 की जो हमारी लास्ट की है उसका क्या यूज है excel के अंदर। तो भाई सबसे पहला तो है सेव एज। अगर मैं सिंपली यहाँ पर कहीं पर भी मतलब हमारा डेटा हो गया कंप्लीट, हमारी डेटा एंट्री जो भी हम कर रहे हैं काम वो हो गया कंप्लीट, और मैं सिंपली F12 की प्रेस करूंगा कीबोर्ड से तो यहाँ पर सेव एज का ऑप्शन आ जाएगा, जिसका मतलब ये है आप इसी फाइल को देखो, इसका नाम यहाँ पर अभी F1 to F12 है, आप इसका यहाँ पर नाम चेंज कर सकते हो और फिर आप यहाँ से डेस्टिनेशन दे दो आपको कहाँ पर सेव करनी है वो फाइल, और सेव एज का ये यूज होता है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं इसको क्लोज करता हूँ, सेव एज नहीं करता हूँ। आगे समझ, अभी अगर मैं कंट्रोल के साथ F12 की करूंगा तो देखो ओपन हो जाएगा, ओपन। तो देखो देखिए आप कंट्रोल और F12 किया मैंने तो देखो यहाँ पर ओपन की विंडो ओपन हो गई। ठीक है, आप जो भी चाहो वो यहाँ से आप ओपन कर सकते हो, सिंपल है। अभी देखो भाई तीसरा यूज क्या है हमारी जो F12 की है उसका। अगर मैं शिफ्ट के साथ F12 की प्रेस करूंगा तो ये यहाँ पर इसको सेव कर देगा भाई। देखो मैंने किया यहाँ पर शिफ्ट और मैं F12 की प्रेस करूँगा तो यहाँ पर ये सेव करने को बोल रहा है। देखिए the following features can't be saved in macro free workbooks, तो ये यहाँ पर इसको नहीं कर सकता। तो मैं करता क्या हूँ, मैं मैक्रो को यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर गया मैं और इस पर जाकर मैं इसको डिलीट कर देता हूँ पहले, और अगर अभी मैं यहाँ पर करता हूँ शिफ्ट के साथ F12, तो मैंने शिफ्ट और F12 किया तो देखो सेव हो गया। देखो सेव हो रहा है। आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर मैं शिफ्ट के साथ F12 की प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पर ये सेव कर रहा है इसको, ठीक है, सेविंग F1 to F12। आगे समझ। तो बस इतना ही था आज की वीडियो में। वीडियो अच्छी लग गई है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर दबा दो भाई, ताकि मैं जैसे ही वीडियो कोई भी अपलोड, अपलोड करूं excel से रिलेटेड तो वो वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं आने वाली वीडियो में, और मिलेंगे तब जब आप सब्सक्राइब करोगे इस चैनल को। तो भाई कर लीजिए और मिलते हैं, बाय।